बाजार में इन दिनों कई तरह की हरी सब्जियाँ आई हुई है। इनमें से एक ऐसी सब्जी है जिसको खाने के कई तरह के फायदे होते हैं। सर्दियों में यह सब्जी काफी खाई जाती है। हम बात कर रहे हैं हरी सब्जियों के से सबसे अच्छी सब्जी सेम सब्जी की। सेम एक फली वाली सब्जी है। सेम की सेहत के लिए काफी गुणकारी माना जाता है। सेम को फ्लैट बीन्स और फावा बीन्स के नाम से भी जाना जाता है। सेम में अनेक औषधीय गुण पाए जाते हैं। सेम की सब्जी को स्वाद के लिए सेहत के साथ भी अच्छा माना जाता है। इस फली में कई गुण पाए जाते हैं। इनमें कॉपर, आयरन, मैग्नीशियम, फॉस्फोरस, प्रोटीन तथा कैल्शियम भी पाया जाता है। दुकानदार तरुण ने बताया कि इस सेम फली की सब्जी को बंगाली और साउथ के लोग ज्यादा पसंद करते हैं। इस सब्जी का सीजन नवंबर से लेकर फरवरी तक रहता है और यह सब्जी इन दिनों बीकानेर में जयपुर और अहमदाबाद से आ रही है। यह सब्जी साठ रुपए किलो बेची जा रही है और अभी इसकी डिमांड भी काफी चल रही है। सेम फली सब्जी को खाने के कई तरह के फायदे होते हैं। ये इस फली को सर्दियों में काफी खाया जाता है। सर्दियों में इसको खाने से मोटापा मोटापा कम होता है, शरीर में सूजन कम रहता है। ज्यादातर सूजन गले और पेट के जहां सूजन ज्यादा रहता है वहां यह फली खाने से काफी राहत मिलती है और सूजन भी कम होता है। इसके अलावा यह इम्यूनिटी बढ़ाने का भी काम करता है। ऐसे में यह सब्जी शरीर और सेहत के लिए काफी फायदेमंद है और इसको अभी लोग काफी पसंद भी कर रहे हैं और यह सर्दी में काफी अच्छी संख्या में लोग इसको पसंद कर रहे हैं।
और इसका सीजन रहता है अपने दीपावली से लेके होली तक, यानी कि नवंबर से लेके अपने जनवरी फरवरी तक।
अच्छा, और कहाँ से आती है ये?
ये अभी जयपुर की भी आती है, अहमदाबाद की छोटी छोटी आती है, बारीक आती है। ये भी अपने राजस्थान की लोकल है, जयपुर की।
अच्छा, और क्या भाव बेच रहे हैं अभी आप ये?
ये भी साठ रुपये किलो, तीस के आधा किलो।
अच्छा, और इसकी कितनी डिमांड है अभी?
डिमांड तो क्या नॉर्मली बिकती है ये।